Mahua Moitra पैसे लेकर पार्लियामेंट में क्वेश्चंस पूछने के मामले में उन पर खूब कंट्रोवर्सीज हो रही हैं। दो हफ्ते से चल रही इस कंट्रोवर्सी में अब एक नया मोड़ सामने आया है। इस मामले में लोकसभा की एथिक्स कमेटी 7 नवंबर को मीटिंग कराने वाली है। बता दें, टीएमसी सांसद महुआ के खिलाफ लगाए आरोपों की एक रिपोर्ट कमेटी को सबमिट की जा चुकी है। अब लोकसभा ऑफिसर्स ने बताया है कि 7 नवंबर को होने वाली मीटिंग में इस टॉपिक को अडॉप्ट किया जाएगा और इस पर फैसला भी लिया जा सकता है। हिंदुस्तान टाइम्स में छपी रिपोर्ट के मुताबिक एथिक्स कमेटी महुआ के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सिफारिश कर सकती हैं। कई रिपोर्ट के मुताबिक महुआ के पार्लियामेंट्री स्टेटस भी रद्द किया जा सकता है। एथिक्स कमेटी 2005 के एक केस से एग्जाम्पल ले सकते हैं। 2005 में पैनल के सामने ऐसे ही एक कंप्लेंट सामने आया था। उस वक्त एथिक्स कमेटी ने पैसे लेने वाले 11 सांसदों को अयोग्य घोषित कर दिया था। इस मामले में ये 11 सांसद सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए थे। जनवरी 2007 में इस केस के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने एथिक कमेटी के डिसीजन को अपहोल्ड किया था। इस केस में अब तक क्या-क्या हुआ है वो जान लीजिए। 2 नवंबर को mahua moitra इस पैनल के सामने पेश हुई थी। हालांकि पूछताछ पूरी होने से पहले ही महुआ और दानिश अली समेत 5 विपक्षी सदस्य मीटिंग से बाहर आ गए थे। उन्होंने आरोप लगाया कमेटी के हेड विनोद सोनकर पक्षपात कर रहे हैं। महुआ ने ये भी दावा किया था कि उन्हें पर्सनल और गंदे सवाल पूछे जा रहे हैं। इसके बाद महुआ ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को एक चिट्ठी लिखी। चिट्ठी में महुआ ने कहा कि सोनकर ने कमेटी से बाकी मेंबर्स के सामने उनका चीर हरण किया। वहीं विनोद सोनकर ने जवाब दिया कि महुआ ने वैलिड क्वेश्चन से बचने के लिए ये सब ड्रामे किए हैं। विनोद ने महुआ पर ये आरोप भी लगाया कि उन्होंने नॉन पार्लियामेंट्री लैंग्वेज का इस्तेमाल किया है। विनोद सोनकर के मुताबिक टीएमसी एमपी से सिर्फ बिजनेस टाइकून दर्शन हीरानंदानी से जुड़े सवाल किए गए हैं जो इस पूरे मामले से रिलेवेंट हैं। भारतीय जनता पार्टी के सांसद निशिकांत दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा। टीएमसी के नेता mahua moitra पर एक बहुत गंभीर आरोप लगाया है। पत्र में उनका कहना है कि लोकसभा में सवाल पूछने के नाम पर वो mahua moitra पर घूस लेने का आरोप लगा रहे हैं। साथ ही निशिकांत दुबे ने सुप्रीम कोर्ट के वकील जय आनंद को पत्र का हवाला देते हुए जांच की मांग की और ओम बिरला को लिखे पत्र में उन्होंने ये भी कहा है कि ये सदन की अवमानना है, इसकी तत्काल जांच कराई जाए। Thanks for watching Jarp Media.